प्राचीन काल में सुर्व, असुर्व, देव, दानव, दैत्य, रक्ष, यक्ष, दक्ष, किन्नर, निशात, वानर, गंदर्व, नाग, आदि जातिया होती थी रक्षसों को पहले रक्ष कहा जाता था रक्ष का अर्थ जो समाज ही रक्षा करे रक्षस लोग पहले रक्षा करने के लिए निउक्त हुए थे लेकिन बाद में इनकी प्रवर्तियां बदलने के कारण और अपने कर्मों के कारण बदनाम होते गई है और आज के संधर्म में इन्हें असुरों और दानवों जैसा ही माना गया है देवताओं की उत्पत्ती अधिती से असुरों की दिती से दानवों की दनू और नाग की कद्र से मानी गई है पुराणों के अनुसार कश्यप की सुर्षा नामक रानी से यातुधान राक्षस उत्पन हुआ लेकिन एक कथा के अनुसार प्रजापती ब्रम्हा ने समुदरगत जल और पराणीों की रक्षा के लिए अनेक प्रकार के पराणीों को उत्पन किया उन में से कुछ पराणीों ने रक्षा की जिम्मेदारी संभाली तो वो राक्षस कहलाए और जिन्होंने यक्षन अर्थात पूजन करना सुईकार किया वो यक्ष कहलाए जल की रक्षा करने के महत्वपूर कारी को संभालने के लिए ये जाती पवित्र मानी जाती है राक्षासों को प्रतिनिदित्व इन दोनों को सौप दिया गया हेती और प्रहेती ये दोनों भाई थे ये दोनों भी दैत्यों के प्रतिनिदी मदु और काटब के समानी बलशाली और पराक्रवी थे प्रहेती धर्मात्मा था तो हेती को राजपाट और राजनीती में ज्यादारुची थी रामाइड काल में जहाँ विजित्र तरह के मानव और पशुपच्ची होते थे वहीं उस काल में राक्षसों का आतंक बहुत ज़्यादा बढ़ गया था राक्षसों में माया भी शक्तिया मोती थी, वो अपनी शक्ति से देव और मानव को आतंकित करते रहते थे रामायर काल में संपूर दक्षिड भारत और डंड कारड छेत्र जो की मध्यप्रदेश और छतिस गड़ बे कहलाता है उस पर राक्षसों का आतंक था डंड नामक राक्षस के कारड ही इस छेत्र का नाम डंड कारड ये पड़ा था दोस्तों चलिए जानते हैं कि रामायर काल के वो कौन से राक्षस थे जिनका डंगा बचता था और जिन लोगों ने रामायर काल में आतंक फैला के रखा हुआ था इस जानकारी के लिए वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा जिससे कि आपको सही और सटी जानकारी प्राप्तों पाए दोस्तो रामाड काल के राक्षसों को जानने से पहले हमें पहले उनकी उत्पत्ती की कथा को जानना होगा कि आखिर उनकी उत्पत्ती कैसे हुई प्राचीन काल में राक्षसों का प्रतिनिद्ध दो लोगों को सौपा गया था वो थे हेती और प्रहेती ये दोनों ही भाई थे हेती ने अपने सामराज्य विस्तार के हेतु काल की पुत्री भया से विवाह किया भया से उसके विद्धुत केश नामक एक पुत्र का जनब हुआ उसका विवा संध्या की पुत्री सालक टंकटा से हुआ माना जाता है कि सालक टंकटा वेवी चारेडी थी इस कारण उसका जब पुत्र जन्मा तो उसे लावारिस छोड़ दिया गया विद्दुत केश ने भी उस पुत्र की जानकर कोई परवा नहीं की कि ये नहीं मालूम था कि वो किसका पुत्र था बस यहीं से राक्षस जाती में बदलावा गया शिव और माता पार्वती की उस अनात बालक पर नजर पड़ी और उन्होंने उसको सुरक्षा प्रदान करी उस अबोध बालक को त्याग देने के कारण माता पार्वती ने शाप दे दिया कि अब से राक्षस जाती की इस्त्रिया जल्द गर्ब धारड करेंगी और उनसे उत्पन्य बालक तत्काल बढ़कर माता के समान अवस्थाद धारड करेगा इस शाप से राक्षसों में शारीरिक आकरशर कम विक्रालता जादा रही शिव और पार्वती ने उस बालक का नाम सुकेश रखा शिव के वर्दान के कारड वो निडर था वो निर्भीक होकर कहीं भी विचर कर सकता था शिव ने उसे एक विमान भी दिया था शुकेश ने गंधर्व कन्या देववती से विवाह किया देववती से सुकेश के तीन पुत्र हुए मालेवान, सुमाली और माली इन तीनों के कारड रक्षस जाती को विस्तार और प्रसिद्धी प्राप्त हुई इन तीनों भाईों ने शक्ती और एश्वरे प्राप्त करने के लिए ब्रह्मा जी की घोर तपस्या करी ब्रह्मा जी ने इने शत्रों पर विजय प्राप्त करने और तीनों भाईों में एक्ता और प्रेब बनाए रखने का वर्दान दिया वर्दान के प्रभाव से ये तीनों भाई एहंकारी हो गए तीनों भाईों ने मिलकर विश्वकर्मा से त्रिकूर परवत के निकट समुद्र ट्रट पर लंका का निर्माण कराया और उसे अपने शाशन का केंद्र बनाया इस तरह उन्होंने राक्षसों को एक जुट करके राक्षसों का अधिपत्य इस्थापित किया और उसे राक्षस जाती का केंद्र भी बनाया लंका को उन्होंने धन और वैभव की धर्ती बना दिया और यहां तीनों राक्षसों ने राक्षस संस्क्रती के लिए विश्व विजय की कामना करी उनका एहनकार बढ़ता गया और उन्होंने यक्षो और देवताओं पर अत्याचार करना शुरू कर दिया जिससे संपूर धर्ती पर आतंक का राज कायम हो गया इनी तीनों भाईों के वन्ष में आगे चल कर राक्षस जाती का विकास हुआ तीनों भाईों के वन्षज में मालेवान के वज्र, मुष्टी, धिरुपाश्र, दुर्मुक, सप्तवहन, यग्यकोप, मत्त, उन्मत्त, नामक पुत्र हुए और अनला नामक एक कन्या हुई सुमाली के प्रहस्त, अकनपन, विकट, कालिकामुक, धूम्राश, डंड, सुपार्श्व, सहादी, प्रधस, भासकड नामक पुत्र तथा रांका, पुंडु पोत्कटा, कैकसी, कुभीनशी नामक पुत्रिया हुई इन में से कैकसी रावड की मा थी, माली रावड के नाना थे रावड ने इनी के बलबूते पर अपने सामराजी का विस्तार किया और अपनी शक्तिया बढ़ाई माली के अनल, अनिल, हर और संपाथती नामक चार पुत्र हुए ये चारो पुत्र रावण की मित्यू पश्यात विभीशन के मंत्री बने। रावण राक्षस जाती का नहीं था। उसकी माता राक्षस जाती की थी। लेकिन उसके पिता यक्ष जाती के ब्रामः थे। रावण का अपने नाना की और जुकाओ जादा था इसलिए उसने देवों को चोड़ कर राक्षसों की उन्नती के बारे में जादा सोचा। रावण एक कुशल राजनितिग्य, सेनापती और वास्तु कला का मरमग होने के साथ साथ ब्रह्मग्यानी तथा बहु विद्याओं क जानकार था। राक्षसों के प्रती उसके लगाओं के चलते उसे राक्षसों का मुखिया घोशिट किया गया था। रावण ने लंका को नैसीरे से बसाकर राक्षस जादी को एक और फिर से राक्षस राज कायम किया। उसने लंका को कुबेर से छीना था। उसे मायावी इसलिए कहा जाता था कि वह इंदरजाल, तंत्र, सम्मोहन और तरह तरह के जादू जानता था। उसके पास एक ऐसा विमान था जो अन्निक किसी के पास नहीं था। इस सभी के करण से भैभीत रहते थे। पौराडिक मानिता के अनुसार एक श्राप के चलते असुर राज विश्नु के पारशत जय और विजय नहीं रावण और कुमकरण के रूप में फिर से जन्म लेकर धरती पर अपना सामराज इस्थापित किया। दौापर युग में यही दोनों शि पीर से लंका और उनका विवाण छीन लिया। रावण ने राम की सीता का हरण किया और अभिमानी रावण ने शिव का अपमान तक किया था। विद्वान होने के बावजूद रामड कुर, अभिमानी, दंभी और अत्याचारी था। दूसर राक्षस जिसने की रामायड काल में आतंक मचा के रखा था वो था काल लेमी। काल लेमी राक्षस रावण का विश्वस्त अनुचर था। यह भैंकर मायावी और क्रूर था, इसकी प्रसद्धी दूर दूर तक थी। रावण ने इसे एक बहुत ही कठिन कारिश सौब दिया था। जब राम रावण युद्धु में लक्षमण को शक्ती लगने से वो बेहोश हो गये थे तब हनुमान को तुरंती संजीवनी लाने को कहा गया था। हनुमान जी जब दोणाचल की ओर चले तो रावण ने उनके मारग में विग्ण उपस्तित करने के लिए कालनेमी को भेजा था। कालनेमी ने अपनी माया से तलाब, मंदिर और सुन्दर वगीचा बना दिया और वह वही एक रिशी का विश धारड करके मारग में बैठ गया। हनुमान जी उस स्थान को देख कर वहाँ जलपान के लिए रुकने का मन बना कर जैसे ही तलाब में उतरे तो तलाब में प्रवेश करते ही एक मगरी ने अकुला कर उसी समय हनुमान जी का पैर पकड़ लिया। हनुमान जी ने उसे मार डाला फिर उन्होंने अपनी पूछ से काल लेमे को जकड़ कर उसका वद कर दिया। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो क्रपिया वीडियो को लाइक कर दे और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें जिससे कि ये जानकारी अधिकतल लोगों तक पहुच पाए और हाँ अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो क्रपिया चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बैल आइकन दवाना ना भूले जिससे कि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुच सके तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं रामायडकाल के अगले जिसने की रामायडकाल में आतंक मजाया था वो था सुबाहू ताड़का के पिता का नाम सुकेतु यक्ष और पती का नाम सुन्द था सुन्द एक राक्षस था इसलिए यक्ष होते हुए भी ताड़का राक्षस कहलाई अगस्य मुनी के श्राप के चलते इसका सुन्दर चेहरा कुरूप हो गया था, इसलिए उसने रिशियों से बदला लेने की ठानी थी, वो आए दिन अपने पुत्रों के साथ में मुनियों को सताती रहती थी, यह आयोध्या के समीप इस्थित सुन्दरवन में अपने पती और दोनों पुत्रों सुबागू और मारीज के साथ म और वो प्रतिदिन रिशियों के यग्य में उत्पात बचाता रहता था, उसी वन में विश्वामित सहित अनेक रिशिमुनी तपस्या करते थे, यह सभी राक्षसगड हमेशा उनकी तपस्या में बाधाएं खड़ी करते थे, विश्वामित्र एक यग्य के दौरान राजा दूर दक्षिड में समुद्र टटपर जागिरा था, रामाण काल का चौथा जो राक्षस था वो था मारीच, राम के तीर से बचने के बाद ताड़ का पुत्र मारीच ने रावण की सड़र ली, मारीच लंका के राजा रावण का मामा था, जब शूपनका ने रावण को अपने अपमान की कथा सुनाई, तो रावण ने सीता हरण की योजना बनाई, सीता हरण के दौरान रावण ने मारीच की मायावी बुद्धी की सहायता ली, रावण महासागर पार करके गोकर तीर्थ में पहुचा, जहां राम के डर के कारण मारीच छिपा हुआ था, वो का पूर्वबंद्री रह चुका था, रामण को देखकर मारीच ने कहा कि राक्षस राज ऐसी क्या अवश्कता आपड़ी जो आपको मेरे पास आना पड़ा, रामण ने गुस्से से भर कर कहा कि रामलक्षपन ने मेरी बहन शूप टका के नाकान काट दिये हैं, और अब हम में उनसे बदला लेना होगा, मारीच ने कहा हे रावण, श्री रामचंदर जी के पास जाने में तुम्हारा कोई लाब नहीं है, मैं उनका पाराक्रम जानता हूँ, भला इस जगत में ऐसा कौन है जो उनके बाड़ों के वेक को सह पाया है, रावण ने मारीच पर क्रोधि मरना अच्छा होगा, फिर मारीच ने पूछा, बताओ मुझे क्या करना होगा, रावण ने कहा कि तुम एक सुन्दर हिरन का रूप बनाओ, जिसके सींग रत्न मैं प्रतीत हो, शरीर भी चित्र विचित्र रत्नों वाला ही प्रतीत हो, ऐसा रूप बनाओ की सीता मोहित हो अगर वो मोहित हो गई, तो जरूर वो राम को तुम्हे पकड़ने के लिए भेजेंगी, इस दोरान मैं उनको हर ले जाऊंगा, मारीच ने रावण के कहे अनुसार ही कारे किया, और रावण अपनी योजना में सफल रहा, इधर राम के बान से मारीच बारा गया, रामार का पांशवा राक्षस था कुम्बकरण, ये रामर का भाई था जो छे महीने के बाद एक दिन के लिए जगता था, और भोजन करके फिर सो जाता था, क्योंकि इसको ब्रह्मा जी ने निद्रासन का वरदान दिया था, युद्ध के दौरान किसी तरह कुम्बकरण को जगाया कुम्बकरण ने युद्ध में अपने विशाल शरीर से वानरों पर प्रहार करना शुरू कर दिया, इस से राम की सेना में हाहा कार बज गया, सेना का मनोबल बढ़ाने के लिए राम ने कुम्बकरण को युद्ध के लिए ललकारा और भगवान राम के हांतों कुम्बकरण वीरगती को प्राप्त हुआ रामायरकाल का छटा राक्षस्ता कबंध सीता की खोज में लगे राम लक्ष्वण को डंडक वन में अचानक एक विचित्र दानों दिखा जिसका मस्तक और गला नहीं था केवल उसकी एक आँखी नजर आ रही थी वो विशालकाय और बहुत ही भयानक था उस विचित्र दैते का नाम था कबंध कबंध ने राम लक्ष्वण को एक साथ पकड़ लिया राम और लक्ष्वण ने उसकी दोनों भुजाएं काट डाली कबंध ने भूमी पर गिर कर पूछा कि आप कौन वीर हैं परचे जानकर कबंध बोला ये मेरा भागी है कि आपने मुझे बंदन मुक्त कर दिया उसने कहा मैं दनू का पुत्र कबंध बहुत ही पराकरवी तथा सुन्दर था राक्षसों जैसी भीशर आकरती बना कर मैं रिशियों को डराया करता था इसलिए मेरा ये हाल हो गया था रामाणकाल का सात्वा राक्षस था विराध विराध डंडकवन का ही राक्षस था सीता और लश्मन के साथ राम ने डंडकवन में प्रवेश किया वहाँ पर उन्हें रिशी मुनियों के अनेक आश्रम डश्टिगत हुए राम उनी के आश्रम में रहने लगे रिशीयों ने उन्हें एक राक्षस के उत्पात की जानकारी दी राम ने उन्हें निर्भीक किया वहाँ से उन्होंने महावन में प्रवेश किया जहां नाना प्रकार के हिंशक पसू और नर्भचक राक्षस निवास करते थे। ये नर्भचक राक्षस ही तपस्यों को कष्ट दिया करते थे। कुछ ही दूर जाने के बाद बागंभर पहने हुए एक परवता का राक्षस दिखाई दिया। वो राक्षस हांती के समान तुम दोनों कौन हो, तुमने क्या मेरा नाम नहीं सुना, मैं प्रते दिन रिशियों का मास खाकर अपनी भूख को शांत करने वाला विराध हूँ, तुम्हारी म्रत्यों ही तुम्हें यहां लेकर आई है, मैं तुम दोनों का अभी रक्त पान करके इस सुन्दर इस्त्री को अपनी पत्नी बनाऊंगा, विराध ने हसते हुए कहा, यदि तुम मेरा परिचे जानना ही चाहते हो, तो सुनो, मैं जैराक्षस का पुत्र हूँ, मेरी माता का नाम शत्हदा है, मुझे ब्रह्मा जी से ये वर्दान प्राप्त है, कि किसी भी प्रकार का अश्ट श्त्र न ना तो मेरी हत्या कर सकता है, और ना ही उनसे मेरे अंगचिन भिन होंगे, यदि तुम इस इस्त्री को मेरे पास छोड़ कर चले जाओगे, तो मैं तुम्हे वचद देता हूँ, कि मैं तुम्हें नहीं मारूंगा, राम और लक्षमन ने उससे घोर युद्ध किया, और उस से हर तरह से घायल कर दिया, फिर उसकी भुजाय भी काट दी, तब राम बोले लक्षमन, वर्दान के कारा ये डुश्टुम्बन नहीं सकता, इसलिए यही उचित है कि हमें भूमे में गड़ा खोद कर इसे बहुत गैराई में गार देना चाहिए, लक्षमन गड़ा खोद मैं शराप के कारण ही राक्षा सो गया था, आज आपकी करपा से मुझे उस शराप से मुक्ति बिल रही है, राम और लक्षमन ने उसे उठा कर गड़े में डाल दिया और गड़े को पत्सर आधी से पाठ दिया, आठवा राक्षा स्रामअर का था अहिरावर, अहिरावर ए पहरण कल लिया था जब अहिरावण श्री राम और लक्षवण दोनों को देवी के समक्ष बली चढ़ाने के लिए विभीशन के भेश में राम के शिवरबे गुसकर अपनी माया के बल पर पाताल ले आया था तब श्री राम और लक्षवण को मुक्त कराने के लिए हनुमान पाताल लो पहुँचे और वहां उनकी भेट उनके ही पुत्र मकरद्वज से हुई उनको मकरद्वज के साथ लड़ाई लड़नी पड़ी क्योंकि मकरद्वज अहिरावण का द्वार पाल था मकरद्वज ने कहा अहिरावण का अंत करना है तो इन पांच दीपकों को एक सा में मुझाना होगा ये रहस से ग्यात होते ही हनWawanजी ने पंच मुखी हनुमान का रूप धारड किया उत्तर दिशा में वराहमु, दश्यर दिशा में नर्सिंग मुख, पश्यम में गरुण, आकाश की ओर है और पूर्वदिशा में हनमान मुख इन पांच मुखों को धारड कर उन्होंने एक साथ सारे दीपकों को भुजा कर अही रामण का अंत कर दिया और श्री राम और लक्षमन को मुक्त किया हनमान जी ने अही रामण का वद करके प्रभु श्री राम और लक्षमन को मुक्त करा और मकरध्वश को पाता लूग कर राजा बना दिया और उसे धर्म के मार्क पर चलने की प्रेणा दी नवा राक्षस जो की रामाड काल में बहुत ही जादा आतंक मचाये थे वो था खर और दूशन ये दोनों रामड के सौतेले भाई थे रिशी विश्वा की दो और पत्निय थी खर पुशपोट कटा से और दूशड वाका से उत्पन हुआ था जबकि कैकसी से रामड का जन्म हुआ खर दूशड को भगवान राम ने मारा था खर और दूशड के वद की घटना रामाड काल के अरणे कांड में मिलती हैं शूपनखा की नाकांड काट लेने के बाद खर और दूशड के पास गई थी खर और दूशड ने अपनी अपनी सेना तयार करके वन में रहरे राम और लक्षमड पर हमला किया लेकिन दोनों भायों ने मिलकर अकेले ही दोनों का वद कर दिया रामाड काल का दस्वा जो राक्षस था वो था मेगनाद मेगनाद को बना कर रावण के समक्ष प्रस्तुत करा था। रावण की पुत्रों में मेगनाद सबसे अधिक पराक्रमी था। माना जाता है कि जब इसका जन्म हुआ तब इसने मेग के समान गर्जिना करी थी इसलिए इसका नाम मेगनाद हुआ। मेगनाद ने युववस्था में ही दैत्वों के गुरु शुक्राचारी की सहाथा से सब्त यग्य किया था और शिव के आशिरवात से देवेरत, देव्यास्त और तामसी माया प्राप्त करी थी और उनसे राम की सेना के साथ माया भी युद्ध किया कभी भी अंतरधान हो जा विभीशन ने कुबेर की आग्या से गुहा जल श्वेत परवत से लाकर दिया था जिससे नेत्र धोकर अदरशिक को भी देखा जा सकता था श्री राम की ओर से सभी प्रमक युद्धाओं ने इस जल का प्रियोक किया था जिससे मेगनाद से युद्ध किया जा सके इसने र विपित इस्तिती देखकर हनुमान जी पवन बेक से उड़ते हुए गरुड़ जी को लेकर आये गरुड़ जी ने नाकपाश को काट कर राम लक्षमण को बंधन मुक्त किया राम लक्षमण स्वस्त होकर वानर सेदा में मनोबल बढ़ाने लगे मेंगनाद को जब राम लक्षमण के जीवित होने की सूचना मिली तो वो अपनी सेना को लेकर फिर से युद्ध करने आया इस बाल लक्षमण और मेंगनाद का प्रलैकारी युद्ध हुआ दोनों एक दूसरे पर दिव्यास्त्रों का प्रियोग करने लगे दोनों के युद्ध को देखकर आकाश के देवता भी हैरान हो गए थे तब ही लक्षमण ने एक दिव्य बाड भगवान राम का नाम लेकर मेंगनाद पर छोड़ दिया बाड मेंगनाद का सिर काटते हुए आकाश में दूर तक लेकर चला गया मेंगनाद की इस इस्तिती को देखकर राक्षा सेना का वनोबल पूरी तरह से तूट गया और प्राण बचा कर वो लोग नगर की और भागने लगे रावण को जब मेगनाद की मृत्यू का समाचार मिला तो वो शोप के कारण जड़वत अपने सिंगासन पर बैठ गया तो दोस्तों ये थी जानकारी रामाएड काल के उन राक्षासों के विशेबें जिनोंने सबसे ज़्यादा आतंक मजा के रखा हुआ था जड़गारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिकर की जरूर बताईएगा तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ तब तक के लिए राधे राधे